नमस्कार दोस्तों, निफ्टी चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको कहा ही था कि अभी मार्केट और गिरेगी और वैसे ही मार्केट गिरी भी। और कहाँ कहा था कि इकतालीस नौ सौ बीस यहाँ तक गिरेगी और निशान भी लगाया था कि एग्जैक्टली 41,900 पे आपने फिर यहाँ पे 920 पे आपने कॉल बाय कर लेनी है। और स्टॉप लॉस भी कहा था कि ये 41,858 लगाना और इधर 42,300 के नीचे बयालीस पाँच सौ की पुट लेने को कहा था। तो हमने यहाँ बयालीस पाँच सौ की पुट ली 42,500 से और हमें यहाँ से यहाँ एग्जैक्टली वहाँ जहाँ कहा था हमें तीन चार सौ पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। और वापस फिर यहाँ से अगर जब हमने कॉल ली तो यहाँ से भी हमें लगभग आप ये लगा लो कि 200-300 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पर भी हुआ। तो 400 इधर 300 इधर, टोटल 700 पॉइंट। अगर इसमें से कुछ निकाल भी दें कम से कम भी 500 पॉइंट का प्रॉफिट हमें यहीं से हो गया। तो इस तरह की एग्जैक्टनेस अगर आपको कहीं मिलेगी तो वो सिर्फ हमारे चैनल पर ही मिलेगी। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे TELEGRAM CHANNEL को जरूर ज्वाइन कीजिए, क्योंकि वहाँ पर हम ढेर सारी नॉलेज और कोशिश हम करते हैं कि कभी-कभी हम वहाँ पे ट्रेड भी दे दें और कई बार हम ट्रेड दे भी देते हैं जब हमें लगता है कि पाँच सात सौ परसेंट कन्फर्म है ट्रेड, तो वहाँ पर हम ट्रेड भी देते हैं फ्री में। और उसके अलावा नीचे डीमैट अकाउंट के जो लिंक दिए हैं डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप डीमैट अकाउंट खोलिए, क्योंकि उनका फ़ायदा ये है कि एक तो वो फ्री में खुलेंगे, दूसरी वो सारी बड़ी-बड़ी कंपनीज़ हैं जिनके डीमैट अकाउंट के लिंक वहाँ पर हमने दिए हैं और उनके सर्वर काफ़ी अच्छे हैं। भारी सेलिंग और भारी बाइंग में रैली के दौरान भी उनके सर्वर हैंग नहीं होते। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं निफ्टी पर। तो निफ्टी में भी आप देखेंगे कि एग्जैक्टली ये देखिए सत्रह आठ सौ बत्तीस, मैंने ये सपोर्ट बताई थी आपको जहाँ रेड लाइन, और यहाँ कहा था कि सत्रह आठ सौ की कॉल लेना। तो यहाँ से हालांकि तीन बज चुके थे, तो आपको पता ही है तीन बजने, बजने के बाद जो मेरा जो असूल है कि तीन बजे से लेकर तीन तीस तक जो ट्रेडिंग होती है उसमें कोई प्रीमियम खास नहीं मिलता। तो यही कहा था कोई कॉल ज़्यादा बड़ी भी नहीं, और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें कोई ख़ास प्रॉफिट तो नहीं हुआ, पर हमें कम से कम वो एग्जैक्टनेस ज़रूर मिली जो हमने बताई थी कि सत्रह आठ सौ बत्तीस एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और वहीं पर आपने कॉल लेनी है। अगर किसी ने कॉल ली होगी तो पाँच दस पॉइंट ज़रूर मिल गए होंगे। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं।
मेन मुद्दे पर। ये मुद्दा क्या है? ये मुद्दा है, ये मुद्दा है यूएस डाउ फ्यूचर, जिसने सिंगापुर निफ्टी को लगभग लगभग 150 पॉइंट ऊपर पहुंचा दिया। क्यों? देखिए, सिंग डाउ में एक डाटा आना था जो था पीएमआई, एक और डाटा जो आना था वो आना था कल, वो आया है 49, लेस देन 50। मैंने आपको कई बार बताया है कि ये मैथमेटिकल टर्म है कि अगर 50 से कम आए पीएमआई तो उसका मतलब होता है कि रिसेशन आ रहा है। अगर रिसेशन आ रहा है तो उससे बाज़ार खुश हुआ है। खुश इसलिए हुआ है कि अगर रिसेशन वाकई आ रहा है तो डाउ डरेगा, डाउ 50 बेसिस पॉइंट बढ़ाने से भी बढ़ेगा। तो अब ये लगता है कि डाउ 25 बेसिस पॉइंट ही बढ़ाएगा। इस वजह से यूएस में रैली आई है और रैली जो आई है उसका, उसका जो इम्पैक्ट है, जो मेन चीज़ मैंने आपको याद होगा बताई थी, ये मैंने जो ग्रीन लगाया हुआ है 33,522, वो कल डाउ ने क्रॉस कर दिया। ये एक बड़ी खुशी की बात है कि इसने इस लाइन को क्रॉस कर दिया। इस लाइन को क्रॉस करने से ये हो गया कि अब डाउ ऊपर की ट्रेजेक्ट्री में आ चुका है। तो जब ऊपर की ट्रेजेक्ट्री में आ चुका है, अब इससे भी इम्पोर्टेंट ये है कि अगर ये मंडे को भी अगर इसके ऊपर ट्रैवल करना शुरू कर दे तो हमारी निफ्टी में भी एक ज़बरदस्त रैली आपको देखने को मिलेगी। इस हिसाब से जो माहौल बना है उससे ये कहा जा सकता है, आगे चल के मैं आपको बताता हूँ माहौल क्या कहता है, डाटा कैलकुलेशन हमारी क्या कह रही है। डाटा कैलकुलेशन ये कह रही है कि, कि अब मार्केट ऊपर जाएगी। जैसे पिछली वीडियो मैंने कह दिया था कि अभी मार्केट और गिरेगी तो वो गिरी। अब मैं कहता हूँ कि अब मार्केट ऊपर जाएगी, क्योंकि एक तो हमारा जो एम था, जो एम आधा पड़ा था काफ़ी दिनों से, वो ये था इकतालीस नौ सौ बीस according to technical chart pattern, जिसके ऊपर ब्रेकआउट आया था, उसको ऊपर से टच करना काफ़ी ज़रूरी था। वो जो ज़रूरी काम था, जो पेंडिंग पड़ा था, वो काम हो गया। तो वो काम होने पे अब हमें काफ़ी अच्छा एक माहौल भी मिल गया साथ में। एक तो हमारा काम हो गया कि चलो जी सपोर्ट मिल गई, सपोर्ट से हम ऊपर की ओर चल पड़े। दूसरा सपोर्ट डाउ से भी मिल गई है, वर्ल्ड मार्केट से भी मिल गई है। अब मार्केट गैप ओपन होगी, अब कहीं यहीं कहीं खुलेगी और किस लेवल पे खुले तो हमें बाय करना चाहिए, ये भी मैं आपको समझाता हूँ। देखिए चार्ट को समझना ज़रूरी है। एक बड़े जिसमें आपको याद होगा मैंने एक चीज़ ये बताई थी कि इसके ऊपर, ओ सॉरी, इसके ऊपर ऐसे करके ये ब्रेकआउट लेवल है यहाँ। ये कौन सा लेवल था? बयालीस छः सौ तीस। आपको याद होगा कि जब मार्केट गिरी थी तो यहीं पर जाकर रुकी भी थी। जैसे ही ये लेवल टूटा था तो हमें नीचे के लेवल मिलने शुरू हो गए थे। अब वापसी में भी ये लेवल अगर क्रॉस हो जाता है, अगर मार्केट, अब हम आते हैं कि मार्केट में आऊँगा कहाँ कहाँ खुलेगी गैप अप ओपनिंग, किस किस को बाय करना है। तो आइए सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि अगर इस एरिए में खुले, इस एरिए में, तो यहाँ बाय करना एक रिस्क है, तो इस रिस्क को मत बाय करना। अगर यहाँ खुले तो उसे डिप आने देना, अगर यहाँ डिप आए तो इस एरिए में आपने दोबारा से फिर से कॉल बाय करनी है। 41,900 की कॉल, स्टॉप लॉस वहीं 41,750 का स्टॉप लॉस लगाना है। फिर हमें क्या मिलेगा, 42,121, 250, 300 वापस मिल जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा बयालीस पाँच सौ, क्योंकि बयालीस पाँच सौ पे कॉल राइटर आ चुका होगा तो वो हमें ऊपर जाने नहीं देगा। सबसे बेस्ट सिनेरियो क्या होगा कि अगर मार्केट यहाँ खुले, इसके इस लाइन के ऊपर खुले, तब मज़ेदार काम है, इसको बाय कीजिए। फिर क्या होगा कि 41,200 से लेकर 41,500 तक का सारा कॉल राइटर ट्रैप हो चुका होगा और फिर आएगी शॉर्ट कवरिंग ऊपर की ओर। तो मतलब अगर तो ये गैप अप मिलता है और यहाँ पर थोड़ा सस्टेन होना देना है, एकदम से नहीं छाल लगा देने की अभी बाय कर लें, थोड़ा देखो कि ये सस्टेन हो रही है, ऊपर की ओर जा रही है, नीचे की ओर जा रही है, थोड़ा आपने अपनी कॉमन सेंस लगानी है। यहाँ मैं ये नहीं कहूँगा कि 15 मिनट की कैंडल का वेट करना, क्योंकि जो 9:15 पे जो मार्केट खुलती है ना, वो 15 मिनट वाले में ही सारा काम हो जाता है। तो इसलिए आपने थोड़ा चौकन्ने रहना है। स्टॉप लॉस यहाँ जो लगाना है वो ज़्यादा से ज़्यादा ये वाला लगा लेना, ये ये लगा, मतलब बयालीस पाँच सौ का लगाना स्टॉप लॉस। फिर ऊपर की ओर अगर जो बड़ा स्टेमिना रखते हैं वो 50 एम का भी स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। ये 50 एम कहाँ है, बयालीस तीन सौ इक्यासी, forty two thousand three eighty one पे है 50 एम। तो इसको आपने नोट रखना है। जो जिनके पास कैपिटल ज़्यादा है वो 50 एम का स्टॉप लॉस लगाना, जिनके पास कैपिटल कम है वो 42,500 का लगाना। ये हम इसलिए अलग-अलग बताते हैं क्योंकि ये bank nifty है, इसमें काफ़ी बड़े मूवमेंट होते हैं। प्रैक्टिकली अगर देखा जाए इतनी हिम्मत रखनी कि 100-200 पॉइंट का भी उसमें ऑप्शन की कॉल में स्टॉप लॉस लगाना काफ़ी मुश्किल होता है क्योंकि लॉस काफ़ी बड़ा हो जाता है। तो इसलिए मैं दो तीन तरह के आपको लेवल दे देता हूँ। तो जिसकी जितनी पॉकेट है, जिसकी जितनी हिम्मत है, वो उस हिसाब से स्टॉप लॉस लगा सकते हो।
ऊपर की ओर टारगेट क्या मिलेंगे? 42,761, 42,859, 42,900, 971, 43,043। वैसे ये जो एरिया शुरू हो जाएगा ना, ten M R, twenty M R, twenty डेमा, तो इस एरिए के शुरू होते ही अपना प्रॉफिट बुक कर लेना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मतलब बयालीस आठ सौ पचास, बयालीस आठ सौ के पास ही, मैं तो कहता हूँ बयालीस सात सौ के पास ही अपना प्रॉफिट बुक कर लेना, सात सौ साठ, सॉरी बयालीस सात सौ साठ से, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको 140 से 160 पॉइंट मिल जाएंगे। वैसे तो मार्केट बयालीस आठ सौ पचास, आठ सौ साठ, नौ सौ तक जान जाएगी टेक्निकली, पर फिर भी रिस्क क्यों लेना। तो बेहतर यही होता है कि फिर डर लगना शुरू होता है कि मार्केट यहाँ से गिर ना जाए, तो बेहतर है कि ten M R twenty M R पर ही अपना प्रॉफिट बुक कर लेना, तो वो ज़्यादा अच्छा होता है। तो ये था आ, ये इस एरिया का ट्रेड सेटअप। डाउन साइड का भी मैंने बता दिया है इकतालीस सात सौ पचास, और नीचे की ओर थोड़ा और क्लियर कर देते हैं कि एक चीज़ मैं और बता दूं जो टेक्निकली आपको जाननी ज़रूरी है चार्ट पे। ये देखिए, आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे एक you pattern बना है, नीचे से यहाँ पे बना था you pattern, और राउंडिंग पैटर्न पे यहाँ पे दिया था ब्रेकआउट। आपको याद होगा जो पिछला डिप आया था एक दो हफ्ते पहले, वो यहीं तक आया था इकतालीस पाँच सौ सत्तर। वैसे तो इसका लक्ष्य होना चाहिए था कल इकतालीस पाँच सौ सत्तर को टच कर ही लेती bank nifty, पर थोड़ा सा फ़र्क रह गया, क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी राउंडिंग पैटर्न कंप्लीट होता है और एक यहाँ पे भी कंप्लीट हुआ माना जा सकता है, क्योंकि ये एक दो कैंडल भी है यहाँ पे। तो इस तरह से इस एरिया में थोड़ा सा कंफ्यूजन है टेक्निकली। तो आपने अगर यहाँ तक कल डिप आ भी जाता है तो घबराना नहीं है, जिसके पास कैपिटल अच्छा है तो वो इकतालीस पाँच सौ तक का डिप भी सहन कर सकता है। और मैं आगे बता दूं कि इकतालीस तीन सौ, इकतालीस एक सौ यहाँ पर है हंड्रेड एम, और यहाँ बार बार कई बार सपोर्ट ली है इस मार्केट ने इस एरिया में। तो इसलिए इकतालीस एक सौ तीस के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पर भी कॉल ही लेनी बनती है, पुट नहीं। पुट सिर्फ अब बनेगी फोर्टी थाउजेंड एट एट्टी के नीचे, जैसे चालीस आठ सौ अस्सी टूटेगा तो इसके नीचे पुट बनेगी और फिर हमें मिलेगा चालीस तीन सौ पचहत्तर। पर अब जो कैलकुलेशन बता रही है, जो डाउ बता रहा है और जो हमारी कैलकुलेशन है टेक्निकल चार्ट की, तो वो ये सब चीज़ें बता रही हैं कि मार्केट ऊपर जाएगी, गैप अप ओपनिंग के भी चांसेस हैं। अगर कम गैप हुआ, अगर मान लो यहाँ पे खुल गई तो मार्केट एक डिप लगाएगी और आपको मौका देगी बाय करने का, उसके बाद ऊपर जाएगी। अगर ज़्यादा बड़ा गैप हुआ तो फिर शॉर्ट कवरिंग आएगी और फिर ऊपर की ओर मार्केट भाग जाएगी। ऊपर के लेवल भी मैं बता देता हूँ थोड़े और भी, ये तो अभी बताया मैंने।
ये बयालीस नौ सौ तक। दोबारा एंटर कब होना है? दोबारा एंटर होना है तरतालीस दो सौ के ऊपर। अगर forty three thousand two hundred भी क्रॉस कर गया हो तो यहाँ मैंने थोड़ा गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे नोट कर लीजिए, यहाँ पर आपने लेनी है कॉल फोर्टी थ्री थाउजेंड की सी। ये कॉल नहीं लेनी है आपने, ये नहीं लेनी, ये लेनी है फोर्टी थ्री थाउजेंड सी। और यहाँ पे जो स्टॉप लॉस लगाना है वो लगाना है बयालीस आठ सौ पचास का, और फिर आपको मिलेगा forty three thousand four thirty one, five hundred, five forty. और ये फिर पुराना रेजिस्टेंस जहाँ से मार्केट गिरी है तरतालीस छः सौ तक का जंप हमें मिल सकता है, और तरतालीस छः सौ के ऊपर फिर एक बड़ी रैली भी हमें देखने को मिलेगी। मतलब चांसेस हैं कि एक बड़ी रैली आए और ऊपर की जो लेवल है तरतालीस नौ सौ ऑल टाइम हाई जो है bank nifty के लेवल वो क्रॉस हो जाए। अब माहौल तैयार हो गया, सेटअप तैयार हो गया। उसका और भी मैं रीज़न आगे बताता हूँ जब हम निफ्टी के लिए डाटा एनालिसिस करेंगे। तो चलिए अब उस डाटे पे आ ही जाते हैं कि जो और भी डाटा सपोर्टिव डाटा है उसकी हम, उसको हम डिस्कस करते हैं। देखिए अब हम आते हैं, देखिए एक चीज़ मैंने आपको समझाई थी पीसीआर की, कि पीसीआर को कब देखा जाता है। पीसीआर को अब देखा जाएगा, अब देखा जाएगा जब डाउ फ्यूचर भाग रहा है, वर्ल्ड मार्केट में रैली यानी कहीं भी तीन पाँच सौ पॉइंट भागा है तो डाउ फ्यूचर भी भागा है, सिंगापुर निफ्टी भी भागी है। अब देखेंगे पीसीआर कितना है जी। अब पीसीआर 0.56 है, अब इसको देखकर हम बाय करेंगे। अब पीसीआर बाय करने लायक है। अब पीसीआर हमारे बुल्स के अकॉर्डिंग है कि जो बुल्स के अकॉर्डिंग चीज़ बनी ये माहौल, एक तो ये है, दूसरा जो माहौल बना है वो बना है इससे। क्या सबसे पहले क्रूड ऑयल देखिए 78 bank nifty के लिए काफ़ी अच्छा। डॉलर इंडेक्स देखिए, डॉलर इंडेक्स देखिए 103.6। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए यूएस बॉन्ड यील्ड वो आ गई 3.5 पे, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। जो 3.8 से ऊपर घूम रही थी, 3.8 3.9, वो भी डाउन हो गई है जब से कल से ये पीएमआई डाटा आया है तो उससे काफ़ी डाउन हुई है। तो उससे क्या हुआ, पूरी वर्ल्ड मार्केट आप देखेंगे रैली ज़बरदस्त, डाउ फ्यूचर 685 पॉइंट ऊपर क्लोज हुआ है, हैंग सेंग 335 पॉइंट, हालांकि कोविड के केसेस बड़े बढ़ रहे हैं, निक्केई 427 पॉइंट जंप खाया है। मतलब अब मार्केट भागने के लिए काफ़ी ज़बरदस्त तैयारी चल रही है। और ये जो डाटे हैं ये भी अब ज़्यादा सपोर्टिव है मार्केट के भागने में। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं निफ्टी की ऑप्शन चेन। निफ्टी की ऑप्शन चेन आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा कॉल राइटर, अब जो मेन चीज़ देखने वाली है कि शॉर्ट कवरिंग कहाँ आएगी, सबसे ज़्यादा कॉल राइटर है 18,000 पर। कितना?
एक करोड़ उन्नीस लाख, <laughs> जो कि बहुत ज़बरदस्त कॉल राइटिंग है। तो ऐसा जब फ्राइडे को मार्केट क्लोज होती है ऐसा दिखता नहीं है। अमूमन 20-30 लाख के लोग ही होते हैं कॉल राइटर पुट राइटर में, इतनी ट्रेडिंग ही नहीं हुई होती फ्राइडे को। तो इस बार देखने में आया कि कितनी ज़बरदस्त कॉल राइटर है। ये सारा कॉल राइटर अगर ट्रैप हो जाए तो बड़ी ज़बरदस्त शॉर्ट कवरिंग देखने को आपको मिलेगी। तो आइए अब हम करते हैं डिस्कस निफ्टी को कि निफ्टी में हमने क्या करना है। अब सिंपल सी बात है, सबसे पहले हम शॉर्ट कवरिंग को स्टडी कर लेते हैं, गैप अप ओपनिंग को स्टडी करते हैं कि कहाँ खुले तो क्या करना है। जैसे bank nifty मैंने बताया है बयालीस छः सौ तेईस के ऊपर, वैसे ही इसमें भी अगर मार्केट, ये देखिए यहाँ से लेकर नीचे की ओर राउंडिंग पैटर्न जो कंप्लीट होता है वो होता है यहाँ अठारह जीरो बीस। ये, ये आप देख रहे होंगे, ये वाली कैंडल, ये वाली कैंडल, ये कैंडल, ये ब्रेकआउट आए थे इस पे। तो अठारह जीरो बीस के ऊपर अगर ओपन होती है, जैसे बयालीस छः सौ तेईस उसका हुआ, अगर उसका बयालीस छः सौ तेईस के ऊपर हुआ, इसका भी अठारह जीरो बीस के ऊपर हुआ, तो समझ लेना कि अब सपोर्ट फोर्स काफ़ी ज़बरदस्त होगी, क्योंकि bank nifty भी मदद करेगी भागने में। तो यहाँ से आपने फिर कॉल बाय करनी है। ये जो कॉल बाय करनी है वो आप चाहे बाय कर लेना 18,000 की सी, ये वाली बाय कर लेना। और स्टॉप लॉस आपने जो लगाना है वो लगाना है वापस सत्रह नौ सौ साठ। अब तो ये आपको रट गया होगा सत्रह नौ सौ साठ कितना <laughs> इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि ये जो चीज़ें मैंने समझाई हैं कई बार, ये यहाँ पे कई कैंडल्स की क्लोजिंग थी। तो सत्रह नौ सौ साठ एक धमाकेदार एरिया, कल भी सत्रह नौ सौ साठ जैसे ही टूटा तो उसके बाद ही भारी भारी सेलिंग देखने को मिली। तो सत्रह नौ सौ साठ आपका स्टॉप लॉस रहेगा अठारह जीरो बीस के ऊपर। Target eighteen thousand fifty six, seventy eight, one forty one, one fifty one. और ये जो एरिया आ जाएगा वो सारे twenty M A, fifty M A, ten M A, तीनों एम आ, ये आप नोट कर लीजिए, ये तीनों एम आ, फिफ्टी एम है अठारह एक सौ तरतालीस पर, टेन एम है अठारह जीरो अस्सी पर, ट्वेंटी एम है अठारह एक सौ तिहत्तर पर। इंग्लिश में बोल देता हूँ, फिफ्टी एम है eighteen thousand one forty three, ten M है एटीन थाउजेंड एटी वन और ट्वेंटी एम है eighteen thousand one seventy three पर। तो इसलिए एक चीज़ मुझे याद आ गई, एक हमारे जो हमारे सब्सक्राइबर हैं उन्होंने कहा कि आप काफ़ी स्पीड में कुछ चीज़ें बोल देते हैं। देखिए मैं वो चीज़ें स्पीड में बोलता हूँ जब वो चीज़ें स्क्रीन पर क्लियर दिखाई दे रही हो। एक चीज़ और मैं बता दूँ, मेरी स्पीड आपके हाथ में है, मेरे बस, मैं तो सिंपल बोल रहा हूँ, आप चाहे उस स्पीड को स्लो कर सकते हैं, आप चाहे तो उस स्पीड को बढ़ा भी सकते हैं। कुछ लोगों को पता नहीं है कि यूट्यूब की सेटिंग होती है। अब जैसे आप मुझे देख रहे हो तो स्क्रीन पर आप टैप करेंगे ना तो साइड में सेटिंग्स आ जाएंगी। साइड सेटिंग्स को आप जैसे खोलेंगे चलती वीडियो में तो वहाँ पे एक स्पीड आएगी, स्पीड पे क्लिक करना तो वहाँ स्पीड लिखी होती है zero, zero point twenty five, zero point fifty, normal, one point two five, one point fifty two. मतलब जैसे तो नॉर्मल के नीचे चले जाओगे मेरी स्पीड और स्लो हो जाएगी, वो आवाज़ आएगी आपकी, जैसे मेरी आवाज़ आएगी ऐसे।
18,020 के ऊपर आपको टारगेट 18,056, जैसे मैं चाहे नॉर्मल बोल रहा हूँ आपको स्लो दिखेगा, अगर आप तेज़ कर देंगे तो मेरी आवाज़ ऐसे आएगी 18,020 के ऊपर 18,056, 18,077 ऐसे आएगी। तो मतलब उस चीज़ को आप सेटिंग, कई हमारे ऐसे सब्सक्राइबर जिनको इस बात की नॉलेज ही नहीं है, वो मेरी स्पीड के पीछे पड़े रहते हैं, आपकी स्पीड ज़्यादा हो गई कम हो गई, वो सब आपके हाथ में। अब तो टेक्नोलॉजी बहुत बढ़ चुकी है, दुनिया कहीं कहीं निकल गई, आप जब चाहे जैसे चाहे स्पीड को बढ़ा घटा सकते हैं। तो इसलिए इसमें ज़्यादा परेशान होने वाली बात नहीं है कि मैं कैसे बोल रहा हूँ, आपको हर स्पीड यूट्यूब भी अपने आप प्रोवाइड कर रहा है। तो आइए अब हम वापस आते हैं। तो ये चीज़ जो मैंने आपको समझाई है कि 18,020 के ऊपर आपने कॉल बाय कर लेनी है, अगर गैप अप ओपनिंग होती है सत्रह नौ सौ साठ के स्टॉप लॉस था, 18,056, 18,077, 18,141, 150 तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं। नीचे एसएल ये रहेगा। अब सवाल उठता है अगर मार्केट यहाँ खुल जाए फिर नहीं बाय करना, फिर वेट करनी है, फिर नीचे आएगी मार्केट। क्यों? क्योंकि 18,000 का कॉल राइटर कॉन्फिडेंस में आ जाएगा, वो मार्केट को गिराएगा, फिर आपको मौका मिलेगा दोबारा बाय करने का। फिर आपने ये जो हंड्रेड एम हंड्रेड एम लिखे है ना, यहीं पे बाय कर लेना। फिर ज़रूरी नहीं है कि सत्रह आठ सौ बत्तीस ही आए, फिर तो सत्रह आठ सौ अस्सी, सत्रह नौ सौ के आसपास ही भी अगर आप बाय कर लेते हैं तो ये होता तो थोड़ा बहुत रिस्क है, पर आपको करना पड़ेगा बाय, क्योंकि कई बार होता है कि जब मार्केट मोमेंटम में होती है, वर्ल्ड मार्केट प्लस है, तो किसी भी लेवल पे बाइंग आ सकती है। नीचे से थोड़ा सा डिप आते ही बाइंग आएगी, वो चाहे ये एरिया हो 70,880, 70,900 या 70,832, इन एरिया में आपने कॉल को बाय करना है 70,800 की, स्टॉप लॉस रखना है 17,774, जो कि पिछला भी लो था, तो वो आपका स्टॉप लॉस होगा। उसके ऊपर आपको ये सारे टारगेट मिलेंगे। अब हम आते हैं ब्रेकआउट। अगर बड़ा ब्रेकआउट आ जाए, रैली ज़बरदस्त हो जाए, जैसे दूसरे दे, देशों की हुई है, पाँच छः सौ पॉइंट की रैली चली है, तो हमारे यहाँ भी पाँच छः सौ पॉइंट की रैली हो सकती है, क्योंकि डाटा मैंने जैसे बताया ना, माहौल बन रहा है सारा, पिच पूरी तैयार है भागने के लिए। बाकी देखिए ये तो वक्त बताएगा, स्टॉक मार्केट है, तो जो बड़ी ब्रेकआउट आएगा, बड़ा ज़बरदस्त ब्रेकआउट, वो आएगा अठारह दो सौ पैंसठ के ऊपर। 18,265 के ऊपर आपने 18,000 की कॉल लेनी है। नीचे स्टॉप लॉस बड़ा छोटा रखना है फिर 18,250 का, सिर्फ 15 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ आपने बाय करना है। टारगेट 18,320, 415, तक के आपको मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी एक रेजिस्टेंस है बड़ा ज़बरदस्त। तो ज़्यादा से ज़्यादा अठारह चार सौ पंद्रह ही मिलेगा, क्योंकि यहाँ से भी आप देखेंगे ना तो ये वही डिज़ाइन आ गया, वही पैटर्न आ गया जो मैंने आपको पहले भी बताया था। तो ये था हमारा निफ्टी का ऊपर का भी ट्रेड सेटअप, नीचे का भी। अब पुट भी बता देते हैं। पुट देखिए आपने तभी बाय करनी है अगर आपका सत्रह सात सौ चवालीस टूटता है, seventeen thousand four forty four अगर ब्रेक होता है तो आपने सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड की पुट बाय कर लेनी है। स्टॉप लॉस रखना है यही seventeen thousand seven seven four, नीचे टारगेट seventeen thousand six eighty five, six fifty four और फाइव सिक्सटी फाइव तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं। तो ये था कॉल पुट सारे लेवल और अपनी तरफ से पूरा पूरा डाटा एनालिसिस ताकि आपको सही तरह समझ आ सके। चार्ट पैटर्न भी हमने डिस्कस कर लिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।